ICSE 2023 Biology के पेपर में लास्ट टेन ईयर्स से केवल तीन साल को इंपॉर्टेंट बताया गया, वह भी रिवाइज्ड सिलेबस के हिसाब से। कहा गया है कि बायोलॉजी के पेपर में यदि स्टूडेंट को बनाने हैं तो वह रिपीट क्वेश्चंस को नहीं करता, इसलिए सेमेस्टर टू वाले जो क्वेश्चन है 2022 के उसे आप इग्नोर कर दीजिए। लेकिन वहीं पर आपको सेमेस्टर वन के पेपर को बना लेने, क्योंकि सेमेस्टर वन के पेपर थे वो काफी हद तक इंपॉर्टेंट बताए गए थे और सीआईएससी वही बात फिजिक्स में किया, केमिस्ट्री में भी किया, इसलिए बायोलॉजी मोस्ट एक्सपेक्टेड है। इसके अलावे यदि स्टूडेंट रिपीट करना चाहते हैं तो 2020 को पार्शियली बना ले, मैं कंप्लीटली नहीं कह रहा हूं, पार्शियली एक बार देख ले। लेकिन 16 17 ये दो साल हैं जो काफी इंपॉर्टेंट बताए गए हैं। और यहाँ पर 18 के बारे में भी बताया जा रहा है, कुछ लोग बोल रहे हैं कि 2018 भी इंपॉर्टेंट है। तो कुल मिला के यही चार साल हैं जिनको बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बताया जा रहा है ICSE 2023 Biology के क्वेश्चन पेपर को लेकर, जिसमें कि ए रिपीटेशन होने के चांसेज है। सीआईएससी जिस तरह से फिजिक्स 2023 क्लास टेंथ ICSE में रिपीट किया, केमिस्ट्री 2023 में रिपीट करता है ICSE के लिए, वही तरह से। और आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की बात करेंगे तो मैं 2023 के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की जगह मैं 2024 के इस बुक को प्रेफरेंस दूंगा, क्योंकि ये बुक काफी हद तक मॉडर्न अप्रोच पर आधारित है। हालांकि 2023 के इस बुक में यदि आप देखेंगे तो डायग्राम सेक्शन के अंतर्गत इससे इंपॉर्टेंट बताया गया है कि देख लीजिए ये चार डायग्राम काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। वहीं पर कुछ और डायग्राम्स को इसने रेखांकित किया हुआ है, diagram number one, diagram number two और इधर डायग्राम टू है जो कि दे दिए गए हैं, जिनसे आपके क्वेश्चन रहने की उम्मीद है डायग्राम सेक्शन के अंतर्गत। थोड़े बहुत जो लेस इंपॉर्टेंट डायग्राम में यहाँ पर बताए जा रहे हैं कि आप इस क्वेश्चंस को देख लें या फिर इधर वाले इस पार्ट को समझने की कोशिश करें, लेकिन जो क्वेश्चंस आएंगे वो बहुत हद तक नए पार्टिकुलर सिलेबस के हिसाब से आएंगे। एक और पेज जिसको हमने बायोलॉजी के टीचर से बात किया, वो एग्जामिनर है 2023 के ICSE के कॉपी को क्वेश्चन को चेक कर रहे हैं, वो बताएं कि इस पेज के इस पार्ट को आप अपने स्टूडेंट को कह लीजिए, अगर इससे क्वेश्चंस न रहते हो तब आप कहेंगे कि क्या है सो। अब क्वेश्चंस के आंसर किस तरह से लिखने हैं या स्टूडेंट के अप्रोच किस तरह से होने हैं, फास्ट में मैं चल रहा हूं और आपको बताता हूं। जिस तरह से ये 2024 का बायोलॉजी का पेपर है जिसको मैं एनालाइज कर रहा था, पूछ रहा था 2023 के सैंपल पेपर और रिवाइज सिलेबस के हिसाब से, तो ऑड मैन आउट वाले क्वेश्चंस को जिस तरह से अप्रोच वाइज अटेम्प्ट करने हैं, यहां पर देख लीजिए, वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। फिर मैच द कॉलम में यहीं पर दिए गए हैं 5 और 5 मार्क्स के क्वेश्चन, यानी 10 मार्क्स यहां से मिल जाएंगे। और इस तरह के अप्रोच वाले क्वेश्चंस प्रत्येक चैप्टर में हैं, लेकिन मोटे तौर पर स्टूडेंट को ये डिफरेंस भी देखने, 2 मार्क्स के डिफरेंस आते ही आते हैं। और ये डिफरेंस अगर स्टूडेंट ने अच्छी तरह से समझ लिया हो तो उसके लिए इतना महत्वपूर्ण है कि 2 क्वेश्चंस रहेंगे लास्ट के सेक्शन में और उसमें से आपको कोई फोर क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं तो उसको आप बना लेंगे। जैसे कॉलम 1 और कॉलम 2 में जितने भी इंपॉर्टेंट टाइप बताएंगे मैंने आपके साथ स्क्रीन पर शेयर किया हुआ है, आप इसको देख लेंगे और इस हिसाब से बनाने की कोशिश करेंगे। इसके बाद आप इस डायग्राम को एक बार फिर से देख लें। हालांकि इस विषय पर जो कहा गया, जो मुझे गाइड किया गया, मैंने वही बताने की कोशिश की है और स्टूडेंट को समझाने की भी कोशिश की है। लास्ट 10 इयर्स में 2013-14 से लेकर 2022 तक, एक साल 2021 में बोर्ड एग्जाम हुआ, जो क्वेश्चन सबसे ज्यादा आए हैं डायग्राम सेक्शन में, यहां पर देख लीजिए क्वेश्चन नंबर 1 और क्वेश्चन नंबर 2 एटलीस्ट 2 टू 3 टाइम्स रिपीट किए गए CISCE के द्वारा, इवन कॉम्प्लीमेंट्री एग्जाम और सप्लीमेंट्री में भी। तो स्टूडेंट को यहां पर इन फिगर्स को लेकर एक अप्रोच रखने होंगे। जो बातें बतानी थी इंपॉर्टेंट डायग्राम को लेकर या क्वेश्चंस को लेकर, मैंने यहां पर आपके साथ शेयर किया और इसमें इस बुक का बहुत अच्छा कंट्रीब्यूशन है। और लास्ट 10 इयर्स तो मैं बता ही दूंगा कि लास्ट 10 इयर्स के बड़े से योगदान रहे लास्ट 10 इयर्स का, तो इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। यदि आपको यह वीडियो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर खास करके डायग्राम और how to approach the answer पसंद आए हो तो इस वीडियो को लाइक करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। Bye for now.